कि वो स्थ्याज़की दीगे ही, तो आप क्या गर्वाचाएं? मैं, हाला कि मेरे पवन जी, दुनिया के सबसे अच्छे दोस्त हैं, जो वो फील कर रहे हैं इस वक्त, उस चीज़ को मैं भी फील कर सकती हूं, कि क्या बीत रहा है उनके उपर, और ये बहुत दुख की बात है, अपने लाइफ में, मेरे ख्याल से एक लड़की के लिए, या किसी भी बच्चे के लिए माता-पिता का होना, या उनकी मौजूदगी, भले वो साथ में रहे या नहीं रहे, उसकी बहुत इंपॉर्टन्स होती है, तो मेरे पास कुछ शब्द नहीं है कि मैं इस बारे में कुछ कह सकूँ, बस यही भगवान से दुआ करती हूं कि उनकी आत्मा को शांती मिले, और वो जहां भी रहें, अच्छ सबहें. मेरे मेरे बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत ही अलग सा कारेक्टर है मेरा, चुणबली है और कॉलेज गर्ल है, तो बहुत ही डिफरेंट रोल करने का मॉका मिला, और आई होक दर्शकों को पसंद आएगा. तो जिस तरह से आपने बताया है चुणबली और कॉलेज का से है इसमें आपका किर्दार, तो कॉलेज की टाइम की बात हो जो आप बताना चाहिएंगी. कॉलेज की टाइम की बात, हाला कि कॉलेज में, I'm sorry to say, मैं कॉलेज अभी तक गई नहीं हूँ और कॉलेज का मूह नहीं देखा है, मैंने की कॉलेज होता कैसा है, बस फिल्मों में देखी हूँ, क्यूंकि क्लास टेंथ में जब थी, तब से मैंने काम करना शुरू कर दिया था, और उसके बाद मेरी पढ़ाई कर्रिस्पॉंडेंसी हुई, तो इसलिए कॉलेज जाने का मौका नहीं मिला, लेकिन दोस्त हैं, और जब भी मुलाकात होती है, तब जो मस्ती हो जाती है, बस. और ओडियन से क्या कहना चाहेंगी से यही कहना चाहूंगी, कि अब तक जितना भी प्यार और जितना भी आशरवाद हम लोगों को आप लोगों ने दिया है, इस चीज को हमेशा बरकरार रखिए, और ऐसे ही हमारी फिल्मों को प्यार देते रहिए, और आप लोग जरूर जाके देखिए फिल्म हमारी, और इस फिल्म को भी सहिया सुपरस्टार को खुब सारा प्यार और खुब सारा आश्रवाद दीजे यही उम्मीद करती हूँ आप लोग उसे और यही रिक्वेस्ट भी करूंगे Thank you Thank you so much